इससे आसान और इससे ज़्यादा स्वादिष्ट चटपटी तोरी की सब्ज़ी आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। तो इस पूरी video को देखिए और recipe इंजॉय कीजिए।
लो जी, आ गई तोरी की एक और बहुत ही चटपटी सी सब्जी की recipe, वो भी सिर्फ दो मिनट के अंदर। जी हाँ, बहुत ही सिंपल और दो स्टेप में दो मिनट की सब्जी की recipe जो कि बहुत चटपटी और स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए जल्दी से किचन में चलते हैं और दिखाते हैं आपको तोरी की दो मिनट में बनने वाली चटपटी सब्जी की recipe.
तो आइए शुरू कर देते हैं बिना टाइम वेस्ट किए दो मिनट में बनने वाली तोरी की चटपटी सब्जी। सबसे पहले हमने कढ़ाई रखनी है, उसमें डाल देना है तेल। तेल जैसे ही थोड़ा गर्म हो जाए तो उसके बाद इसमें हम डाल देंगे साबुत जीरा और हींग। इन्हें अच्छे से गर्म तेल में डालिए, चटकाइए। उसके बाद हम इसके अंदर ये जो ले रहे हैं ना बाउल में, ये बताती हूँ क्या है, और इसको तुरंत डालने के बाद ढक देना है आपको, क्योंकि जो स्टीम निकल रही है तेज़ गर्म की जीरे और हींग की जो इसमें खुशबू है वो फ्लेवर उसके अंदर ही रह जाए। तो यहाँ पे जो बाउल में हमने सब्जी ली है वो किस तरीके से ली है, तोरई ली है। तोरई को हमें इस तरीके से दोनों डंठल तोड़ने हैं, काट देने हैं। उसके बाद यहाँ पे इसे छीलना है। बहुत ईजिली तोरी जो है छिल जाती है। बहुत लोग तोरई के छिलके की सब्जी भी बनाते हैं। अगर आपको उसकी recipe चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपको तोरई के छिलके की सब्जी की recipe भी ज़रूर दूँगी। वाकई में वो बहुत टेस्टी और बहुत ही आसान सब्जी बन के तैयार होती है। तो यहाँ पे हम क्योंकि छिलके का यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ तोरई का यूज़ कर रहे हैं, तो सारी तोरइयों को इसी तरीके से छीलना है। अब यहाँ पे हमारे यूपी में तो इसे तोरई बोलते हैं, आपके यहाँ शायद किसी और नाम से जानते हो, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इसे क्या बोलते हैं। हम एक बाउल में लेंगे और उसमें हम ये जो तोरई हमने छील के रखी हुई हैं इसे हम कट कर देंगे। इस तरीके से गोल, लंबा, छोटा, बड़ा, आपको जिस भी तरीके से कट करना है, पर ध्यान बस इस बात का रखना है काटते वक्त की जो सब्जी है वो थोड़ी बारीक कट करिए, ज़्यादा मोटी आपको नहीं काटनी है, जिससे कि वो बहुत ही जल्दी गल जाए। तो यहाँ पे सभी तोरइयाँ हमने अच्छे से काट ली और देखिए मोटी नहीं है, बहुत ही बारीक हमने तोरई को रखा है। अब इसके बाद जो तोरई कटी हुई है इसके अंदर हम एक टमाटर लेंगे और इसको भी हम कट करेंगे। तो टमाटर जो है उसका जो ये बाट है इसे हम निकाल देंगे अलग। इसके बाद टमाटर को थोड़े बारीक बारीक पीसेस में कट कर देंगे। सब चीज़ों को बारीक काटने का मतलब ये है कि जिससे कि हमारे समय की और टाइम की बचत हो सके और सब्जी बहुत ही जल्दी तैयार हो जाए। तो यहाँ पे हमने इसके अंदर टमाटर जो है वो भी कट कर लिया है। तोरई हो गई है, साथ में टमाटर हमने यहाँ पे कट कर दिया है। अब इसके बाद जो बारी आती है वो है यहाँ पर हमें मिक्स करने की, और बस ये टमाटर तोरई के साथ इस तरीके से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर ले लेते हैं हरी मिर्च। तो इसे हम अच्छी खासी चटपटी बनाने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे चार हरी मिर्च ले रही हूँ, ये चटपटी हरी मिर्च है। और इसके साथ ही हम थोड़ी सी कलर के लिए कश्मीरी मिर्च अलग से यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं हरी मिर्च कर रही हूँ, आप चाहें तो तीखी वाली मिर्च का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं पिसी।
पिसी वाली। तो यहाँ पर अब इसके बाद हमने मिर्च ऐड कर दी है। इसके साथ ही हम इसके अंदर मसाले ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं डाल देती हूँ नमक। नमक के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे सब्जी के अकॉर्ड हम एक चौथाई चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। साथ में कश्मीरी मिर्च जो कि कलर के लिए तो मैं बहुत थोड़ी सी ही ऐड कर रही हूँ। साथ में गरम मसाला। इसके साथ ही हम जो है सभी मसालों को सब्जी के साथ मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे देखिए इसी के अंदर जो भी आपको मसाले वगैरह ऐड करने हैं सब इसी सब्जी में एक बाउल में आपको डालना है। इस सब्जी के अंदर लहसुन प्याज का यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि अगर तोरई में आप प्याज लहसुन का यूज़ करते हैं तो सब्जी में मिठास आ जाती है और वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान सी सब्जी अच्छी लगती है। तो जो बाउल में हमने सब मिक्सचर करा था वही मिक्सचर हमने डाला था कढ़ाई के अंदर। अब एक दो मिनट रखने के बाद हम कढ़ाई का ढक्कन हटा देंगे लीड, और उसके बाद सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे हींग, जीरे और ऑयल के साथ। बस इस तरीके से हमें सब्जी को यहाँ पे मिक्स करना है। कोई पानी या कुछ चीज़ इसके अंदर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब्जी खुद ही थोड़ी देर में पानी छोड़ देगी। आप दो मिनट बाद चेक करेंगे तो देखिए सब्जी ने कितना सारा पानी छोड़ दिया है, क्योंकि सब्जी के अंदर टमाटर भी है और सब्जी में नमक डाला है, तो जो भी तोरई और टमाटर सारी सब्जी अपना पानी छोड़ देती हैं। अब यहाँ पे इसे अच्छे से एक बार और मिक्स करेंगे, वापस से इसे हम ढक देंगे। तो यहाँ पे ढकने के बाद हम तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद आप चेक करेंगे तो सब्जी जो है काफ़ी मात्रा में कम हो जाएगी और ऑयल जो है आपको ऊपर दिखाई देने लग जाएगा। तो जब सब्जी में आपको ऊपर की साइड ऑयल दिखाई देने लग जाए, यानी कि सब्जी हमारी बस तैयार होने वाली है। अब हमें करना क्या है कि हमें सब्जी को खुला ही भूनना है। इस तरीके से ढक्कन हटा के लगभग आपको दो मिनट तक इसे भूनना है, जब तक सब्जी बिल्कुल सारा ऑयल जितना भी डाला था वो सारा ऑयल अलग ना छोड़ दे, तब तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। देखिए सब्जी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट से तैयार हो चुकी है। तो बस यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, देखिए तेल सारा सब्जी ने अलग छोड़ दिया है, हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छे से डन है। तो गैस की फ्लेम बंद करेंगे और सब्जी के अंदर ऐड कर देंगे फाइनली हरा धनिया। तो देखिए बहुत ही टेस्टी सी तोरई की सब्जी लग रही है ना, यकीनन ये देखने के साथ साथ खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो हम यहाँ पे इसमें हरा धनिया डालेंगे और हरे धनिया को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई है तोरई की। कोई भी इसे खाने के बाद ये नहीं कहेगा कि इसमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगी है, बिल्कुल भी समय नहीं लगा है और इसे बिल्कुल भी आपको पकाने में या इसको स्वादिष्ट बनाने में ज़्यादा मसालों की ज़रूरत पड़ी है। बहुत आसान सी, बहुत इजी सी तोरई की सब्ज़ी की रेसिपी है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही झटपट से बन के तैयार हो जाती है। इतनी आसान और सिंपल रेसिपी आपने शायद ही पहले कभी ट्राई की हो। अगर आप बिज़ी हैं या आपको जल्दबाजी में खाना बनाना है या फिर आपको हेल्दी खाने का मन कर रहा है लेकिन स्वादिष्ट भी साथ में होना चाहिए, तो आप इस दो मिनट की तोरई की रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे रोटी के साथ सुबह, शाम, दोपहर जिस टाइम आपका मन करे तब सर्व कर सकते हैं। साथ में तोरई एक बहुत हेल्दी ऑप्शन है, तो अपने खाने में तोरई को ऐड ज़रूर कीजिएगा। आपको ये तोरई की चटपटी मसालेदार सब्जी सिंपल इजी तरीके से कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे, बाय बाय।